गठबंधन चलेगी और जो जिनको देखना होगा वो देखते रहेंगे, जो समर्थन करने वाले समर्थन करते रहेंगे। तो ई डी का पूरा का पूरा दुरुपयोग हो रहा है और इसीलिए हम कह रहे हैं कि अगर कोई इल्ज़ाम सही है तो कार्रवाई तो होनी चाहिए।
नमस्कार, आप देख रहे हैं news4nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। सी पी I am के राष्ट्रीय महासचिव सीताराम येचुरी आज patna पहुंचते हैं। patna एयरपोर्ट पर पहुंचने के साथ ही भाजपा पर जमकर हमलावर होते हैं। केंद्र की बीजेपी सरकार को आड़े हाथों लेते हुए कहते हैं कि केंद्र सरकार ई डी सी बी आई की दुरुपयोग कर रहा है। केंद्र की सरकार ई डी और सी बी आई के द्वारा उन लोगों पर निशाना साधने की कोशिश कर रहा है जो इनके खिलाफ आवाज उठाते हैं। साथ ही साथ जाति आधारित गणना यानी bihar में जो कास्ट सेंसस करवाई गई, कास्ट सेंसस का रिपोर्ट सार्वजनिक किया गया, इस पर भी सीताराम येचुरी ने Nitish कुमार की तारीफ की। उन्होंने कहा कि ये तो होना ही चाहिए था और ये अच्छी बात है। तो देखिए, patna पहुंचते हैं सीताराम येचुरी, ई डी की के ऊपर हमला बोलते हैं, भाजपा के ऊपर हमलावर होते हैं और साथ ही साथ Nitish कुमार के पक्ष में क्या कुछ कहते हैं, उनकी तमाम बातों को सुनवाते हैं।
INDIA गठबंधन चलेगी और जो जिनको देखना होगा वो देखते रहेंगे, जो समर्थन करने वाले समर्थन करते रहेंगे।
आप लोग समर्थन करने की बात कर रहे हैं, पर लगातार एन डी ए के लोग हैं जो निशाना साध रहे हैं, सवाल जवाब कर रहे हैं, बोले कहाँ है INDIA वाले, उन लोगों का ना कोई कार्यक्रम है।
अरे उनको जो बोलने दीजिए ना, देश की जनता से मतलब है हमें, उन लोगों से नहीं, देश के लोगों से मतलब है और वो समर्थन कर रहे हैं।
सर एक बार फिर patna है, क्या सीट शेयरिंग पे एक बार फिर से बातचीत करेंगे क्या?
<laughs> नहीं नहीं, वो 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 बातचीत है जो चलती रहेगी, लेकिन अभी मैं जा रहा हूँ समस्तीपुर और दरभंगा, वहाँ पे हमारे आम सभाएं हैं, वो करके आएंगे।
कि पहले भी तीन दिनों तक आप
सर लगा, लगातार सर आपके गठबंधन दल के लोग को ई डी गिरफ्तार कर रही है सर। अभी हाल फिलहाल में आम आदमी पार्टी के सांसद संजय प्रसाद सिंह का गिरफ्तारी है।
सर क्या लग रहा है कि विपक्ष को परेशान कर रही है केंद्र सरकार
सर ने कहा ये
बिल्कुल, ई डी का पूरा का पूरा दुरुपयोग हो रहा है और इसीलिए हम कह रहे हैं कि अगर कोई इल्ज़ाम सही है तो कार्रवाई तो होनी चाहिए। कन्विक्शन रेट कितना है? ज़ीरो दशमलव एक से भी कम है। पाँच हज़ार से ज़्यादा केस था फाइल करो और तेईस लोग हैं जिसके ऊपर कन्विक्शन होती है। क्या मतलब क्या है? आप सता रहे हो आप, हटाइए।
Lalu जी Nitish जी से भी क्या मुलाकात करेंगे इन तमाम मुद्दों को लेकर?
वो तो लगातार चलते रहती है मुलाकातें उसमें।
क्या INDIA गठबंधन और कैसे मजबूत होगा सर, क्या कुछ राजनीति बन रही है?
नमस्कार।
और आगे क्या रणनीति है सर INDIA गठबंधन?
आप बड़े परेशान लग रहे हो उसको लेके, क्या?
भाजपा सवाल खड़े कर रही है कि आंकड़ों में गड़बड़ी हुई है, लेकिन सर अब कांग्रेस पूरे देश में भी जाति गणना करने की मांग कर रही है, तो आप कैसे देखते हैं
तो हम तो हम तो पहले से ही मांग कर रहे थे कि जाति जनगणना करवाइए, और फिर नौ साल, पिछले नौ साल में कराया क्यों नहीं भाजपा?
सर? लेकिन जो bihar
घबरा क्यों रहे हैं?
और bihar में जो गणना हुई है सर, क्या उसके आंकड़ों में गड़बड़ियां हैं? आप इसको कैसे देखते
हम कैसे बताएं, सरकार ने किया और वो वो अगर जो सरकार ने अगर रिलीज़ किया तो जिम्मेदारी से तो किया ना भाई।
हैं? विपक्ष कह रही है कि गड़बड़ियां हुई हैं, घालमेल हुई है सर आंकड़े में।
अब राजस्थान में भी जाति जनगणना,
अब अब उन, उनको ये पच नहीं रहा है कि भाई इस तरीके की सर्वे हुई है बीजेपी को। अब उस कुछ ना कुछ इल्ज़ाम लगाए जा रहे हैं। सवाल यह है कि ये बताइए, अगर ओबीसी की फिक्र है आपको तो पिछले दस सालों में क्यों नहीं करवाया आपने?
कह रहे टेबल पर बैठ करके काम हुआ
किसका?
जातीय गणना का।
जाति गणना।
अरे वो उनका जो भी है, ये सरकार है, सरकार जिम्मेदारी लेगी, ली है।